अपने हिप चिंतन का परिणाम देख लो शुक्राचारे अनेक युगों तक शिव की लंबी तपस्या करने के पश्चात भी देवांतक और नरंतक को इतने साधारन वर्दान प्राप्थ हुए जिनकी इन दोनों वीर पातालवासी असुरों को आवशक्ता भी नहीं थी ये वर्दान तो मेरी क्रिपा से भी इने प्राप्थ हो सकते थे दैत माता सत्य करिये देट गुरू शिव न मुझे स्वर्ग विजय करने का वर्दान दिया है परन्तु साधान करते वे ये भी कहा है कि यदि मुझे तनिक भी अन्याय और अत्यचार हुआ तो मेरा सर्वनाश हो जाएगा हां देते गुरू मुझे भी प्रिथ्वी का राज्य देकर शिव ने साधान किया है देवान तक नरान तक तुम दोनों को इच्चित वर्दान मिलने पर भी तुम असंतोष्ट हो इनके असंतोष का कारण है शिव की कूट नीति शिव नहीं चाहते कि ये दोनों एक साथ रहें अलग-अलग रहने के कारण इन दोनों की संयूक्त शक्ती से ट्रैलोक्य में ये दैत्य सामराज इस्थापित ना कर सकें ये शिव का अन्याए नहीं तो और क्या है अशितोष बदवान शिव ने जो कुछ भी किया है वो उचिती किया है यदि इन दोनोंने अन्याय और अत्याचार के बल पर तीनों लोकों में असुर सामराज्य स्थापित करने का अनुचित प्रयास किया तो इनका अंध निश्चित है दैत्य और असुर्थ यदि बल प्रयोग नहीं करेंगे अन्याय और अत्याचार नहीं करेंगे तो उनकी सत्ता को कौन स्विकार करेगा जिस भक्ति की शक्ति पर इन्होंने पृत्वी और स्वर्ख का सामराज्य पाया है उस पर विश्वास रखो शिवकृपा से वही होगा जिससे दैत्य जाति का कल्यान हो देवान तक नरां तक दैत्य गुरु एक बार पुना दैत्य शत्रु का कर्तवे निभा रहे हैं इनके परामर्ष से जिव अराधना करके तुम दोनों एक बार अपना सर्वनाश कर चुके हो अब तुम वही करो जो मैं कहती हूं हमें आप पर पूर्ण शद्धा है देत्य माता आपता परामर्ष हमारे लिए आग्या है हां कहें क्या करना होगा हमें अपनी भयानक विध्वन्सक और विष्भोटक शक्ति का प्रयोक करके तुम दोनों देत्य सामराज्य की स्थापना करो इस देत्य शत्रू के साम एक पल भी रुकना अब तुम्हारे लिए घातक से दोगा देत्यों के आराध्य भगवान शिव ने अपने वर्दान से श्री महागणेश के अवतारों के हाथों इनकी मृत्यू को टाला था परन्तों आपके अभिमान के कारण इनकी मृत्यू कित्री निकट आ गई है वश्चात आपके अश्रू बहाने के अतिरिक्त अब तुम्हारे पास कुछ भी शेश नहीं है शुक्राचारे अब तुम इस परवत गुफा में रहकर अपने शिव को प्रसन्न करने का मूर्खत प्रयास करते रहो शिव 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 भक्ति और शिव अराधरा का रहस्य और परमानंद आप क्या समझेगी देटे माता आप पर तो प्रतिशोद और प्रतिरोद का लेप चुड़ा हुआ है सत्य को पहचानने की शक्ति अब खो चुकी है इस गुफा में बैठकर शेव को कुकार कुकार कर सत्य को पहचानते रहो शुक्राचारे असुर और दैत्य जाती को अब तुम्हारी तनिक भी आवशक्ता नहीं है कि देवांतक और नरांटक की विजय की भूमिका अब मैं बनाऊंगी तैत्य मत अधीती जिस प्रकार आपने अपने मिथ्य अभिमान का हलाहल विश अपने पोत्रतार का सुर को पिलाये था उसी प्रकार आप देवांतक और नरांतक के मन में विश्ख खोल रही है इसका परणाम दैत्य जाती को चुगाना होगा अब इन दोनों की मृत्यूँ परम देव श्री महा गनेश के अवतार के हाथों निश्चित है ओम नमस्षिवार नहीं नहीं यदि भगवान शिव ने देवताओं के ऐश्वरे को धूल में मिलाने के लिए दूष्ट देवांतक और नरांतक को वर्दान दिया है तो हम कायरों की भादिया अपना मूँ छुपाकर यहां वहां नहीं गुमेंगे हम अपनी शक्ति से दैत्यों को पराजित करके ही रहेंगे शमाकर देवराज देवानतक और नरांतक की महाविस्वोटक शक्तियों को अब शिव कृपा प्राप्त हो गई है उनका विरोद करना देवताओं के हित में ना होगा यदि हमारे भीतर आत्म विश्वास है तो शत्रू के शिव कृपा हमारा बाल भी बाका नहीं कर पाएगी दैत्यों को हम स्वर्ग में प्रवेश नहीं करने देंगे परंतु देवराज बर्दानी दैत के शक्ति के सम्मुत देवताओं की पराजे तो आप तो युद से पूर्वी पराजे की रूप रेखा बनाने लगे लज्जा आती है तुम्हें देवता कहते हुए बरुर्देव आग्या देवराज इसी समय जाकर देव सेना को सचेत करें दैत्य सेना के विरुद युद करने के लिए आवशक अस्त शस्त ससु सजित करें जो आग्या देवराज परंतु अब किसी किंतु परंतु की आवशकता नहीं है देवराज इंद्र युद की घोशना कर चुके है इस युद में देत्यों को पराजित करना देवताओं का करतवे निश्चित हो चुका है अब इस निर्णे में किसी भी विचार की संभवना नहीं है जैसी आपकी इच्छारी राज वर्दानी देत्यों के विरुद ये युद हमें अपनी शक्ती अपनी युक्ति से किसी भी विचार से विजय करना है जिससे भविष्य में स्वर्ग सामराज वर्दान में देने की परंपरा ही समाप्त हो अगनिदेव आज्या देवराज आप इस देवसुर संग्राम के लिए देवगुरु ब्रहस्पती से परामर्ष और सहयता प्राप्त करें आप देवगुरु को संदेश दे कि वे अपनी भक्ति की शक्ती से देवताओं को अपराजित बना दे वहन देव आज्या देवराज आप गंधर्वों, किन्नरों, विद्या धरों के साथ-साथ ग्रहों, लोगपाल और देखपालों को ये संदेश दे कि वो अपनी पूरी शक्ती और सेना के साथ देवताओं का साथ दे जोआ क्या देवराज जाएं और इसी समय युद्ध का बिगुल बजाएं और बिगुल के स्वर कैलाज तक अवश्य पहुंचने चाहिए जाएं पोबारा अब आप खेलो पोबारा भाईया कार्तिके यदि तो माताश्री के साथ चौसा खेलने के इच्चु को तो आओ मैं हट जाता हूँ नहीं गणपती मैं खेल में तुम जैसा चतुर नहीं हूँ मैं माताश्री से पराजित हो जाऊंगा पुत्र कहती के माता से पराजित होने में कैसा भै यदि मन हो तो आओ खेलो नहीं माताश्री आपसे पराजित होने का कोई भै नहीं है भै तो इस गजानन के परिहास का है ये ना तो किसी से पराजित होता है अपनी पराजय को निकट देकर दिव्यो शक्तियों का प्रयोग करने लगता है और दूसरों की पराजय के समय व्यांग करने का आउसर पी नहीं चुकता ऐसी बात है तो मैं गजानन को कख्ष के बाहर भीज़ देती हूं नहीं नहीं माता श्री इसकी आवशक्ता नहीं है आपका और गणपती का खेल देखने में जो आनंद आ रहा है वो खेलने में नहीं आएगा तुम धन्य हो कार्थिके तुम्हारे यही प्र गणपती जीवन या वक्ता बनने से अधिक कथिन होता है श्रोता बनना प्रदर्शक बनने से अधिक कथिन होता है दर्शक बनना क्योंकि श्रोता और दर्शक के भीतर धैरी और संयम सबसे अधिक मात्रा में होता है सफलता धैरी और संयम को है मिलती है माता, आपका ध्यान खेल से अधिक बातों में था, इसलिए आपको पराजे का मुख देखना पड़ा ये उचित नहीं कजानन, तुमने मेरी असावधानी का लाब उठा कर मुझे पराजित किया है, मैं पराजित नहीं हुई हूँ माता और पुत्र के मधे, चौसर खेली जा रही है देखिये स्वामी, चतुर गनेश ने अपने चल से मुझे चौसर में फिर से पराजित कर दिया ये नाम पितार्ष्री, चलो बड़े भाईया, पितार्ष्री और मातार्ष्री को चौसर का खेल खेलने दो पितार्श्री के सामने हमें मातर्श्री के साथ चौसर खेलने का कोई अधिकार नहीं है मातर्श्री यदि आप खेल में हार स्वीकार करना नहीं चाहती तो मैं हार को आपका प्रसाद समझ कर स्वीकार कर लेता हूं अब आप अपने इस वाचार पुत्र को शमा कर दें देखा पार्वती पुत्र हो तो गजानन जैसा यह अपनी माता को पराजित होते हुए भी नहीं देखना चाहता जबकि पराजित भी इसने स्वयम ही किया है नहीं पिता श्री मेरे बड़े भाईया के होते हुए मुझे अपनी प्रशन सा स्वीकार नहीं है कहिए पुत्र हो तो कुमार कार्थिके जैसा जो अपनी माता के साथ खेलना ही नहीं चाहता तो इसमें हारने और जीतने का प्रशन ही नहीं उड़ता देवी पारोती हमारे गजनन की बात का कोई उत्तर है तुमारे पास गणपती तुम बाचाल और चतुर होने के साथ साथ नटखट भी हो गए हो सुआमी हमारे लंबी समय के पश्चार हिमाचन से कैलाश लोड़ते ही अब अचानक कहा द्रिश्य हो गए थे पिताश्री क्या आपको हमारा केलाश आना अच्छा नहीं लगा पिताश्री आपने ही तो माताश्री को बुलाने के लिए नंदी महराज को भेजा था फिर हम सब के आने पर आप अद्रिशी क्यों हो गए हमारे दो आराधकों की पुकार भी तुम सबने आवश्य सुनी पिताश्री को वर्दान देना आवश्यक था पिताश्री ये आराधक कौन है और उन्हें आपने और अध on diğer पाताल लोग से दdadeत्य गुरु शुकराचारी के पुकार पर आये दो डेत्य देवानतक और नरांतक थे पिताश्री आपने देवानतक और नरांतक को वर्दाथ द कुमार दजानन तुम करें जिन्दा आके महादेव को दैत्यों की अंट का उपाए उन्हें वर्दान देने से पहले ही निकिष्ट कर देते हैं बिताश्री आप जिसका पहले से निश्यद कर लेते हैं। उसे वर्दानी क्यों देते हैं। कुमार तपस्वी को वर्दान देना ना एक परमपरा है। अब थू, विधी का निश्यद विधान है। शमा करें। बड़े-बेलाये का प्राश्ञम कुछ और था। जिसका अंत पहले से ही निश्यतों उसे वर्दान क्यों दिया जाए यहीं पूछा था ना बड़े भाईया पुत्रों दुष्ट दैत्यों को तपस्या का प्रतिफल और वर्दान देने के पीछे एक परम पावन भावना होती है अपने आराध्य से वर्दान की किरपा पाकर उसकी भक्ती दिड़ हो जाए दुष्ट कर्मों को छोड़ कर वो सतकर्मों की और प्रवर्त्य हो परन्तु प्राया ऐसा होता नहीं इसी लिए डैतियों को वर्दान देने से पूर्व उनके अंत का निर्णे निश्चित कर दिया जाता है पिताश्री आपने दुष्ट देवानतक और नरांतक की अंत का क्या उपाई निश्चित किया उन दोनों का वद कौन करेगा पिताश्री श्री महागनेश के अफ्तार के हातों अत्याचारी देवानतक और नरांतक का अंत होगा वही उस अफ्तार का प्रमपुद्देश्य है अब तुम दोनों अपनी बातों को विराम दो और हमें चौसर खेलने दो अवश्य पिताश्री चलो भाईया हम लोग भी बाहर चलकर किसी खेल का प्रबंद करते हैं ओम महागनेशाय नमहा ओम परम देवाय नमहा ओम विश्ववर्दाय नमहा ओम महागनेशाय नमहा ओम परम देवाय नमहा क्या हुआ देवय अदीति स्वामी कितने निष्ठूर है परम देव श्री महागनेश मुझे महतकाट जैसा महानपूत्र प्रदान करके उन्होंने उसे अपने पास बुला लिया ये आप क्या कह रहे हैं देवय अदीति शांत हो आप अब मैं शांत नहीं रह सकती स्वामी बहुत कटके बिना मैं एक पल भी जीवित नहीं रहना चाहती मैं इसी समय इस परवस्षिकर से छलांग लगाकर अपने जीवन कर त्याब कर दूंगी देवय अदीति आप तो धहरी की माता हैं परमद्यो श्री महा गणेश की द्यालूता पर संदेह न करें यह अवश्य ही उनकी कोई लीला होगी नहीं स्वामी जोधी परमद्यो की यह लीला होती तो अकंदारादना से प्रसन होकर व्यवशी ही हमें अपने लीला का संकेत देते हैं ऐसा भी तो हो सकता है देवी कि वे कि वे हमारे धैरे की परिक्षा लेने के लिए ऐसा कर रहे हो सपर्णी panadamड स्वी महागनेश की भत्तिन के रूप में मुझे उनकी हर परेक्षा सविकार है प्रंथ कतकी मा की रूप में मुझे कोई परिक्षा सविकार नहीं यदेमेरे मातरित्वे में कृटी है यदे मेरे मातरित्वे लांचहर वुट करना आए नहीं आपनी अधीरता और विग्रता को छोड़कर सचे मन से परम्द्व श्री महागणेश से प्रात्ना करें वे अवश्य कमारी प्रात्ना स्विकार कर लोंगे देवी अधीती रही स्वामी अब मैं एक शंड भी प्रतिक्षा नहीं करूंगे अब परम देव श्री महागनेश को इस बात का निर्ने करना ही होगा कि मेरी भक्ति सच्ची है अथवा नहीं मेरा मातरीत्व स्रेष्ट है अथवा नहीं देवी अदिती स्वामी मैं प्राणायाम द्वारा अपनी श्वास को रोक लूँगी मेरी साधना तक यदि महत्तट लोटकर नहीं आया तो मैं अपनी कुंडेली नी जागरित करके अपनी प्राण त्याग दूँगी देवी अधिति मैं आपको भक्ति योग चाट योग क्यों जाने नहीं दूगा देवी अधिति मेरी बात सुनिये देवी अधिति विष्व को वरोदान देने वाले परम दे युदी एक शण के लिए भी मैंने आपकी सची बदी की है तो हमारी रक्षागरे प्रभू हमारी रक्षागरे प्रभू हम पर कृपा करे परम देव ये Showma Nidhta Hawn do Social whisper